इस टिप्स में हम आपको बहुत ही इजी तरीके से गला बनाना बताएंगे। तो इस गले को पहले तो हम जो बिगिनर्स वगैरह होते हैं इस पर हम जैसे कि सिलाई लगाते हैं वो नहीं लगा पाते हैं, गला आड़ा तिरछा हो जाता है इस तरीके से। पहले तो हमें इसकी शेप देनी है। इस तरीके से हमने इसे गोल जो कटिंग की है, इसके बाद इस चौकोर कपड़े पर रखा है। ये कपड़ा हमारा सीधा है, हमने रॉन्ग साइड कपड़े पर इसको गले को रख लिया। अब इसके बाद हम इसमें ये जो हमारी बॉल पिंस होती हैं इसको हम अटैच कर लेंगे, जिससे कि हमारा ये गला आड़ा तिरछा ना हो, एक बराबर रहता है। इस तरीके से हम इसको पिन को अटैच करते हुए जाएंगे इसमें, जिससे कि बिगनर्स को गला बनाने में बहुत ही इजी हो। इस तरीके से हम सारी पिनों को यहाँ पर अटैच करते हुए जाएंगे। इस तरीके से हमने पूरे गले में ये पिन अटैच कर ली। हमने यहाँ पर इसलिए पिन नहीं लगाई क्योंकि हमें यहाँ से सिलाई अटैच करनी है इधर की साइड, और इधर की साइड हम सिलाई ख़त्म करते हैं। अब हम इस गले के ऊपर सिलाई अटैच करेंगे। तो यहाँ से हम यहाँ पर सिलाई अटैच करना स्टार्ट करेंगे। ये हम इतनी यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद इसे एक पिन को निकाल देंगे। अब इसी तरीके से हम इस गले पर सिलाई लगाते हुए जाएंगे और इन पिनों को निकालते हुए जाएंगे। ये हमने बहुत ही इजी तरीके से यहाँ पर गले पर गोल शेप में सिलाई अटैच कर दी। अब इसके बाद हम इसके कपड़े को काट लेंगे। पहले तो हम ऊपर की साइड के कपड़े को काटेंगे, जो कि हमारा एक बराबर सीधा कटना चाहिए। अब हम इसका ये जो साइडों वाला कपड़ा काटेंगे वो आधा इंच कपड़ा छोड़कर बाकी सारा एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर देंगे। ये वाला जो यहाँ पर इस तरीके से कपड़ा फोल्ड करते हैं, ये हमारा कपड़ा बड़ा होता है और ये हमारी बुकरम छोटी होती है, तो ये भी बिगनर्स को बहुत हैवी लगता है, इसीलिए हम यहाँ पर भी पिन अटैच कर लेंगे। इस तरीके से हम इस कपड़े को लेंगे और जो बीच में हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा हुआ इसको हम इस तरीके से इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे और इसी कपड़े को फोल्ड वाले कपड़े पर हम इस तरीके से पिन अटैच कर देंगे। और फिर हम आगे की साइड भी इसी तरीके से करेंगे। ये जितना भी हमारी गोल शेप में ये एक्स्ट्रा कपड़ा आता है इसको हम इसी तरीके से पिन से अटैच करते हुए जाएंगे। ये हमारी स्टार्टिंग सिलाई में आता है, उसके बाद तो फिर हम सीख जाते हैं खुद करना, तो फिर तो इजी हाथों से ही कर सकते हैं उसे।
और ये इधर की साइड तो हमारा सीधा कपड़ा आएगा, ये तो हम इजी कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर सिलाई अटैच करना स्टार्ट करते हैं। हमें इस कपड़े पर सिलाई बीच में ही लगा लेनी है, ना कि इसकी ज़्यादा साइड से या फिर अंदर की साइड से हमारी बुकरम पर ना आए, जिससे कि हमारा कपड़ा उठा उठा रहेगा। अब हम इसके बाद यहाँ पर ये सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ तक पहले तो सिलाई लेकर आएंगे और इसके बाद इस पिन को निकाल देंगे हम। अब हमारी ये वाली जो पिन है, यहाँ पर जो हमने ये कपड़ा फोल्ड कर रखा है, इसको हम हाथ से इस तरीके से दबा लेंगे और इस पिन को निकाल देंगे। ये हमारा बहुत ही इजी तरीके से एक पिन को हमने निकाल कर एक फोल्डिंग वाली साइड पर हमने सिलाई अटैच कर दी। अब दूसरी वाली फोल्डिंग साइड पर हम भी सिलाई अटैच करेंगे इसी तरीके से। इसको हम कपड़े को इसी तरीके से हाथ के नीचे दबाते हुए हाथ उंगली रख ली हमने इसके ऊपर। अब हम इस पिन को निकाल देंगे। अब हम पूरे गले पर इसी तरीके से सिलाई अटैच कर लेंगे। ये पिन निकालते हुए जाएंगे और फोल्डिंग वाले कपड़े पर हम उंगली रखते हुए जाएंगे। ये हमने बहुत ही ईजी तरीके से अपनी पिन की हेल्प से ये हमने बुकरम को कपड़े पर अटैच कर लिया अच्छी तरीके से, और ये हमारी सिलाई भी गोल शेप में आई है यहाँ पर। अब हम इसको कपड़े पर फोल्ड करना बताएंगे। तो इस तरीके से पहले तो हम इसको डबल कर लेंगे और इस पर हम पूरे में क्लिच बना देंगे और इसके बाद हम यहाँ पर तिकोनी छोटा सा कट्स लगा देंगे। अब ये हमारा Kurti वाला फैब्रिक है, जो ये हमारा सीधी साइड है और ये हमारा रॉन्ग साइड है। तो हमारी इसमें भी एक क्लिच बनी हुई है और यहाँ पर ये कट्स लगा हुआ है। अब इसके बाद हम इसको इस तरीके से इसके ऊपर रख देंगे। आप चाहें तो इसमें सिलाई अटैच कर सकते हैं। अगर आप सिलाई नहीं अटैच करते तो मैं यहाँ पर तो पिन अटैच करके आपको बताऊंगी। इस तरीके से हमने यहाँ पर ये पिन अटैच कर ली। इसके बाद हमने इस फैब्रिक पर, गले के फैब्रिक पर ये पिन अटैच कर ली। अब हम यहाँ पर इसकी किनारी पर, बुकरम वाली किनारी पर सिलाई लगाएंगे। हमें सिलाई लगानी है, हमारी सिलाई बुकरम पर नहीं होनी चाहिए, ना कि अंदर की साइड ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़े पर होनी चाहिए। ओनली हमारी सिलाई इस जगह पर होनी चाहिए, बुकरम की किनारी पर। अब इस तरीके से आप सीधी सिलाई तो बहुत इजी तरीके से कर लेते हैं। अगर आपको यहाँ पर गोल सिलाई नहीं लगाना आती तो आप सीधा मशीन को नहीं चलाएं, बल्कि मशीन को रोक रोक कर थोड़ा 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 यहाँ पर थोड़ी सी सिलाई लगा लें, उसके बाद मशीन को रोक दें, फिर थोड़ी सी सिलाई लगा लें, फिर मशीन को रोक रोक कर इसको गोल शेप में आप सिलाई लगा सकते हैं। इस तरीके से आप थोड़ा सा यहाँ पर लगा लें। उसके बाद आप अपने बूट को उठाकर इस तरीके से यहाँ पर फिर थोड़ी सी सिलाई लगा लें, जिससे कि आपकी गोल शेप आ जाएगी। यहाँ पर मैं तो अभी कर सकती हूँ बहुत ही ईजी तरीके से, और आप बिगनर्स हैं तो आपको इसमें बहुत प्रॉब्लम होती है इसलिए।
अब हम इन पिन को निकाल देंगे। अब हम इसके बीच के कपड़े को, एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। ओनली यहाँ पर बूट के बराबर कपड़ा छोड़ देंगे। आपको ये कपड़ा भी गोल शेप में कट करना है। इसके बाद अगर आप इस तरीके से कपड़े को अंदर की साइड फोल्ड कर देते हो तो आपकी ये सिकुड़न आ जाती है, जो कि बहुत से लोग बिगनर्स मैंने काफ़ी देखे हैं वो ऐसे ही कर देते हैं, जिससे कि उनके कपड़ों में सिकुड़न आ जाती है। आप इसकी जगह पर यहाँ पर कट्स लगाएं पहले तो इस तरह से मैं छोटे छोटे कट्स लगाएं यहाँ पर। और हमें ये देख लेना है, जैसे कि मेरे ये कट्स लगे हुए हैं और मेरी सिलाई अंदर की साइड है। इसी तरीके से आपको भी सिलाई पर कट्स नहीं लगाना, आपको थोड़ा सा भी धागा कटना नहीं चाहिए, जिससे कि आपका ये कपड़ा बाहर की साइड निकल जाता है और बहुत ही जल्दी फट जाता है। और आप इस जगह पर चाहें तो कट्स लगा सकते हैं, नहीं तो नहीं भी लगा सकते, क्योंकि ये जो हमारी सीधी सिलाई लगी हुई है इसको हम अंदर की साइड फोल्ड करते हैं तो हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसमें हमारी सिकुड़न नहीं आती। और इसी तरीके से आप चौकोर गला बनाएंगे तो उसके ओनली दो कॉर्नर पर ही आपको कट्स लगाने हैं और यहाँ पर ये जो सीधी सिलाई होती है उस पर आपको नहीं लगानी। ये तो हमारा गोल शेप में गला कटा हुआ है। अब हम इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और आपको दिखाएंगे ये हमारा बिल्कुल यू शेप में गला बन चुका है। अब आप इसके किनारी पर लब की सिलाई अटैच कर दें। ये मैंने यहाँ पर बहुत ही इजी तरीके से पकड़ते हुए कपड़े को यहाँ पर ये गोल सिलाई लगा दी, लेकिन आप नहीं लगा सकते क्योंकि आपके स्टार्टिंग में इसमें प्रॉब्लम होती है। तो आप यहाँ पर जो हमने अभी बताया था आपको थोड़ी थोड़ी मशीन रोक रोक कर सिलाई लगा सकते हैं इस तरीके से। इस तरीके से पहले तो आप थोड़ी सिलाई लगा रहे हैं यहाँ पर, फिर आप बूट को उठाकर कपड़े को इस तरीके से साइड से कर दें, फिर आप यहाँ पर थोड़ी सी सिलाई अटैच करें और इसके बाद फिर आप बूट को उठाकर इस तरीके से कपड़ा खिसकाते हुए जाएं और अपने बूट को उठा उठाकर यहाँ पर सिलाई लगा सकते हैं, बहुत ही ईजी। तो आप देख सकते हैं ये हमारा बहुत ही ईजी तरीके से यू शेप में गला बन चुका है। और हम आपको इसको पीछे की साइड से भी दिखाएं, ये हमारी यू शेप में यहाँ पर सिलाई भी लगी बहुत ही ईजी तरीके से। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको इसी तरीके से और छोटे छोटे टिप्स सीखने हैं तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं, हम आपको इस टॉपिक पर वीडियो बनाकर दिखाएंगे। हमें कमेंट में बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.